हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope you doing absolutely fine. दोस्तों, हमेशा की तरह आज फिर एक बहुत ही काम के वीडियो के साथ आई हूँ। वैसे तो हम सभी अपने अपने घर में काम करते हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे आ जाते हैं जिनको करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, बहुत ज़्यादा हमारी मेहनत भी लग जाती है। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू जुगाड़ लेकर आई हूँ जिनके इस्तेमाल से आप अपने मुश्किल से मुश्किल कामों को भी बेहद ही आसान बना सकते हैं। साथ ही आप अपने ढेर सारे पैसे और समय की भी बचत कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो आज की हमारी ज़बरदस्त पहली वाली ट्रिक है, वो है हल्दी को लेकर। हल्दी का इस्तेमाल तो हम सभी लोग अपनी सब्जी में, खाने में करते हैं। दोस्तों, जो आज मैं तरीका आपको बताने जा रही हूँ, इसके बाद आपकी बहुत बड़ी परेशानी जो है वो सॉल्व हो जाएगी। थोड़ी सी हल्दी आप ले लीजिए, उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा तेल। कई लोगों को आपने देखा होगा जिनकी सेंसिटिव स्किन है, उनको गंदे पानी की वजह से बरसात में इन्फेक्शन सा हो जाता है, या फिर कई बार तो पानी ख़राब आता है और उस पानी की वजह से हमारी बॉडी में रैशेस हो जाती है, या फिर जो है इन्फेक्शन हो जाता है। और इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए काफ़ी सारे लोग दवाइयाँ वगैरह लेकर लेकर आते हैं, ट्यूब वगैरह लेकर आते हैं। तो आप जो है दवाइयों की जगह पर इस देसी नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कई सारे लोगों को हाथों की उंगलियों के बीच में इन्फेक्शन हो जाता है, पैरों की उंगलियों के बीच में इन्फेक्शन हो जाता है, जिसके लिए महंगी महंगी ट्यूब्स वगैरह हम लेकर आते हैं, पैसे खर्च करते हैं। तो उस ट्यूब को लगाने की जगह पर इस देसी नुस्खे का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गंदे पानी की वजह से किसी भी तरीके का अगर आपके हाथ पैरों में इन्फेक्शन हो गया है तो इस तरीके से ऐसे पेस्ट लगाकर अपने हाथों की उंगलियों के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको दिन में दो से तीन बार इस पेस्ट को इस तरीके से लगाना है। आप देखेंगे बहुत जल्दी से आपका जो इन्फेक्शन है कुछ ही दिन, दिनों में ठीक हो जाएगा। कई बार बारिश के मौसम में जूतों में पानी चला जाता है, गीले ही जूते हमें पहनने पड़ते हैं पूरे दिन भर, या फिर सॉक्स गीला हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत जल्दी हमें पैरों में भी इन्फेक्शन हो जाता है। तो पैरों में भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, हल्दी में होती है एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी, जिसके कारण वो किसी भी तरीके के इन्फेक्शन को होने से रोकती है। आई होप दोस्तों आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। इस ट्रिक का आप इस्तेमाल ज़रूर करके देखिएगा। अगली जो ट्रिक है हमारी आती है किचन से। आटा दोस्तों जब भी हम गूँथ के फ्रिज वगैरह में रखते हैं ना, अगर एक्सेस एक्स्ट्रा आटा बच जाता है तो फ्रिज वगैरह में हम डब्बे में पैक करके रख देते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि जो आटा है वो सख्त हो जाता है। इसके लिए एक बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगी। एक ऐसे जो तेल के पाउच आते हैं ना, एक लीटर या आधा लीटर वाले, तो इन पाउच से हम तेल निकाल करके पाउच को हम फेंक देते हैं। तो मैंने भी जो है अभी अभी इसमें से तेल खाली किया है। तो इस तेल को, इस तेल के पाउच को फेंकने के बजाय मैं इसका कैसे इस्तेमाल करती हूँ आप लोग देखिए, ये ट्रिक आपको बहुत पसंद आएगी। इसका जो माउथ है हम पूरी तरीके से ओपन कर देते हैं और जब आप इसे काटेंगे आप देखेंगे अंदर अभी भी काफ़ी सारा तेल इस बैग में लगा हुआ है। और ये वैसे भी वेस्ट होने वाला था क्योंकि हम इस बैग को फेंक देते हैं, तो ये वेस्ट ना हो और जो हमारा आटा है वो भी बिल्कुल सॉफ्ट बना रहे, ऐसा लगे कि अभी अभी हमने गूँथा है, और इसको ना इस तरीके से आप पैक करके रख दीजिए, फ्रिज के अंदर भी रखेंगे तब भी आटा आपका बिल्कुल भी सख्त नहीं होगा, बिल्कुल मुलायम बना रहेगा, फ्रेश बना रहेगा, जैसे आपने अभी-अभी आटे को लगाया है। और फिर आप किसी भी जो बर्तन वगैरह में जिसमें भी आप रखते हैं आटे को, आप रख दीजिए। अगली बार जब भी आप तेल के पाउच को खाली करेंगे तो पाउच को फेंकने की जगह पर आप एक बार इस ट्रिक का इस्तेमाल ज़रूर करके देखिए। दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रिक की तरफ। तो हमारे घरों में ऐसा कोई ना कोई फैमिली मेम्बर ज़रूर होता है जो चश्मा यूज़ करता है, और जो लोग चश्मा यूज़ करते हैं ना डेली बेसिस पर, ये वही लोग बात जानते हैं कि डेली डेली यूज़ करके चश्मे पर ना हल्के हल्के से ना स्क्रैचेस आने लगते हैं। ऐसी कुछ छोटी छोटी गलतियाँ हम कर लेते हैं जिसकी वजह से चश्मे के कांच के ऊपर स्क्रैचेस आने लगते हैं। जैसे कि हमने कोई हमें लगे कि चश्मा ख़राब हो रहा है, धूल मट्टी बैठ रहा है इसके ऊपर, तो हम क्या करते हैं, किसी भी कपड़े से चश्मे को पोंछने लग जाते हैं। वो फिर कोई भी कपड़ा होता है, कोई रुमाल होता है या फिर अपने जो हम पहने हुए रहते हैं वो कपड़े से हम पोंछ लेते हैं इसको, कई बार पर्दे से पोंछ लेते हैं, जिसकी वजह से जो कपड़े पे धूल मट्टी रहती है उसके कारण भी इस पे स्क्रैचेस आ जाते हैं। और फिर जो हमारा चश्मे पे स्क्रैचेस आ जाते हैं, हम सोचते हैं कि चश्मा हमारा ख़राब हो गया है, पुराना हो गया है, तो हम क्यों ना इसको अब चेंज कर दें, नया चश्मा लेकर आएँ। और आजकल चश्मे लेने जाएंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा महंगे हो जाते हैं, तो उस चक्कर में ना बहुत सारे हमारे पैसे भी खर्च हो जाते हैं। तो आज एक बहुत ही छोटा सा तरीका आपको बताऊंगी, एक जुगाड़, जिसकी मदद से आप जो ये स्क्रैचेस से छुटकारा पा सकते हैं। तो आप कोई भी महंगा लिक्विड ना ले चश्मे वगैरह को क्लीन करने के लिए। आप क्या कीजिए, कोई भी हेयर ऑयल ले लीजिए, जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं, चाहे फिर आप नारियल का तेल यूज़ करते हैं वो ले लीजिए, कोई बादाम का तेल, कोई भी यूज ऑयल आप यूज़ करते हैं वो तेल आप ले लीजिए। एक एक ड्रॉप दोनों तरफ आपको डाल देना है। कुकिंग ऑयल छोड़कर आप कोई भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपको चश्मे पोंछने वाला कपड़ा आप ले लीजिए, या फिर जो कॉटन होता है ना, प्योर कॉटन, जिसमें कोई गंदगी नहीं होती है, वो कॉटन आपको ले लेना है। तो आप दोनों में से कोई भी चीज़ ले सकते हैं और आपको चश्मे पर से जितना भी ऑयल है इस तरीके से आपको क्लीन कर लेना है। तो आप जब इस तरीके से क्लीन करेंगे तो एक्स्ट्रा जितना भी ऑयल है, ये जो कपड़ा है वो सोख लेगा। तो चाहे आप कॉटन से इसको साफ़ करें या फिर इस तरीके से कपड़े से साफ़ करें, लेकिन जो चश्मे पोंछने वाला कपड़ा होता है ना, वही आपको यहाँ पर लेना है। अब आप देखेंगे कि चश्मे पर से जितने भी स्क्रैचेस हैं ना छोटे मोटे, वो एकदम छूमंतर हो जाएंगे। स्क्रैचेस तो रहेंगे लेकिन आपको दिखाई नहीं देंगे कि आपके चश्मे पर किसी भी तरीके का कोई भी स्क्रैच है। आप इस ट्रिक को ना यूज़ करके देखिए, तभी आपको यकीन होगा। दोस्तों मैंने खुद इस ट्रिक को इस्तेमाल करा है और पर्सनली मुझे ये ट्रिक बहुत ज़्यादा पसंद आई है। चश्मे को चश्मे के बॉक्स में रखते वक्त आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है। चश्मे को ना आपको इस तरीके से रखना है जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया है। इस तरीके से रखेंगे ना तो स्क्रैचेस बिल्कुल भी चश्मे के ऊपर नहीं आएंगे। दोस्तों ये कुछ ऐसे छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स थे जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी डेली लाइफ को आसान बना सकते हैं। साथ ही इनका इस्तेमाल करके आप अपने मुश्किल से मुश्किल काम को आसान कर सकते हैं, ढेर सारे पैसे और समय की भी बचत कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको हमेशा की तरह आपको ये सारी ट्रिक्स पसंद आई होगी, वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।